भोजपुरी इंडस्ट्री में सर मैंने पवन भैया को बचपन से फॉलो किया है और उनका गाना सुन सुन के ही मैंने नए कलाकारों को सर आज तक तो कि कोई सपोर्ट नहीं मिला है, बट कर रहे हैं, होगा अच्छा और अच्छा हो रहा है। मान लीजिए व्यूज़ के माध्यम से ही अगर अच्छा हो रहा है तो अच्छा लगा। आ सुन पगली ही रे आ कैले न बानी बेवफा। फैमिली का तो कुछ खास सपोर्ट था नहीं, बट मेरी मम्मी चाहती थी कि ये कुछ इसी लाइन में करे, क्योंकि मेरी मम्मी मतलब सुनती थी तो। और एक भैया भी हैं जो कि मतलब मेरे फैमिली में इस भी हो जाए मैं अश्लील नहीं गाऊँगा। मेरा सबसे बड़ा मोटो यही है कि मैं अश्लील नहीं गाऊँगा। और कुछ हैं तर्ज मेरे पास, ट्यून है कुछ जो जिसको कि मैं लोगों के बीच लाऊँगा और मुझे पूरा भरोसा है कि वो अच्छा लगेगा।
नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं Manchaha News, मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। यूँ तो कहें तो बड़े बड़े चेहरे हम आपको अक्सर दिखाते हैं, लेकिन आज हम आपको दिखाने वाले हैं एक ऐसे खूबसूरत चेहरे से जो पिछले दो साल से भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में गाने ला रहे हैं और उन गानों का कमाल भी दिख रहा है। Prince Pardeshi जी हमारे साथ, चलिए इनका स्वागत करते हैं, पूछते हैं भैया भोजपुरी इंडस्ट्री से क्यों और साथ ही क्या क्या फ्यूचर प्लानिंग है, कैसे इंडस्ट्रीज़ में आगे बढ़ना है और किस तरह से इंडस्ट्रीज़ को सजाने का सपना देख रहे हैं। चलिए स्वागत करते हैं। सबसे पहले आपका बहुत स्वागत है, कैसे हैं आप?
जी नमस्कार, आप सभी Manchaha News देखने वाले तमाम भोजपुरी श्रोता को मेरा प्रणाम है और आपको भी दिल से आभार।
जी, हमें प्रिंस जी हमें बताइए कि आपकी जो शुरुआत है भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में कैसे हुई?
भोजपुरी इंडस्ट्री में सर मैंने पवन भैया को बचपन से फॉलो किया है और उनका गाना सुन सुन के ही मैंने गाना सीखा भी। मैं कोई क्लासिकल सिंगर हूँ भी नहीं, और उसी उन्हीं को देख के सीखते सीखते मेरा भी मन किया कि मैं गाऊँ और गाया तो पब्लिक का प्यार भी अच्छा खासा मिल रहा है।
जी, दो साल का कैरियर रहा आपका, गाने शुरुआत करा आपने, इसके बाद से बहुत सारा लगभग बारह से पंद्रह एल्बम का आपने गाए हैं। इंडस्ट्रीज़ में आना, गाने गाना, एक्सपीरियंस अनुभव कैसा रहा कि यह भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ कैसी है और नए कलाकारों को कितना सपोर्ट करती है?
नए कलाकारों को सर आज तक तो कि कोई सपोर्ट नहीं मिला है, बट कर रहे हैं, होगा अच्छा और अच्छा हो रहा है। मान लीजिए व्यूज़ के माध्यम से ही अगर अच्छा हो रहा है तो अच्छा लगता है काम करने में। और जहाँ तक कि सब मीडिया बंधु का सपोर्ट अब धीरे धीरे मिलना शुरू हुआ है, देखिए आगे भगवान के ऊपर है सब।
जी जी, इंटरव्यू में आगे ज़रूर बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले चाहूँगा कि आपका जो गाने हैं इंडस्ट्रीज़ में आपने गाए हैं, दो लाइन शुरुआत करें फिर अगले सवाल पे बढ़ते हैं।
जी अभी फ़िलहाल एक सैड सॉन्ग रिलीज हुआ था। आ सुन पगली ही रे आ कइले न बानी बेवफाई। आ दुश्मन जमाना भइल आपन बेगाना भइल, ऐसे में मिले कैसे आई है। आ सुन पगली रे कइले न बानी बेवफाई।
क्या बात है, बहुत प्यारा सा आवाज़ है आपका और ऐसे ही आगे बढ़ते जाएं। मैं पूछना चाहूँगा कि इंडस्ट्रीज़ में जब आपने कदम रखा तो फैमिली का रिएक्शन कैसा था? क्योंकि अक्सर ही माँ बाप चाहते हैं ना कि मेरा बेटा बड़ा होकर डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, बहुत सारा पैसा कमाए, लंदन जाए, फॉरेन जाए, घूमे, लेकिन एक और बच्चा गाने गाना चाहता है, इंडस्ट्री में जाना चाहता है, हीरो बनना चाहता है, बड़े बड़े बाल, साइड से कुछ और अलग सी कटिंग, वो तो फैमिली का रिएक्शन कैसा था उस समय?
जी सर, फैमिली का तो कुछ खास सपोर्ट था नहीं, बट मेरी मम्मी चाहती थी कि ये कुछ इसी लाइन में करे, क्योंकि मेरी मम्मी मतलब सुनती थी तो, और एक भैया भी हैं जो कि मतलब मेरे फैमिली में इस लाइन से तो कोई है ही नहीं, लेकिन लोग को लगता था कि ये चीज़ ये करे, सिंगिंग करे, एक्टिंग करे, अथी करे, मतलब फिल्म में जाए, ये ऐसे वैसे, और थोड़ा बहुत मतलब सपोर्ट की वजह से, सिर्फ लोगों की वजह से हमने इंडस्ट्री में कदम रखा और धीरे धीरे करके देखिए अब हो ही रहा है, सब कुछ ठीक ही हो रहा है।
चलिए let's rock, सब अच्छा होगा और बहुत सारी दुआएं मिलने वाली हैं। जितने भी ऑडियंस आपको देखने वाले हैं, भर भर के जो दुआएं हैं वो आपको देंगे। हमें जानना चाहेंगे जिस तरह से इंडस्ट्री में आपने कदम रखा, दो साल का करियर रहा, बारह से पंद्रह गाने गाया, तब इतना कुछ सीखने के बाद अब आप क्या सोच रहे हैं अपने आप को कि हाँ मुझे किस तरह से काम करना चाहिए? क्योंकि भोजपुरी में कंपटीशन का दौर है, एक दूसरे से लोग इतने कंपटीशन करते हैं और एक एक के गाने लगभग बीस बीस पच्चीस पच्चीस गाने मार्केट में आते हैं। तो आप अपने आप को कैसे देख रहे हो कि मुझे इंडस्ट्रीज़ में कैसे आगे बढ़ना है?
सर कुछ भी हो जाए मैं अश्लील नहीं गाऊंगा। मेरा सबसे बड़ा मोटो यही है कि मैं अश्लील नहीं गाऊंगा। और कुछ हैं तर्ज मेरे पास, ट्यून है कुछ जो जिसको कि मैं लोगों के बीच लाऊंगा और मुझे पूरा भरोसा है कि वो अच्छा लगेगा लोगों को।
जी जी बिल्कुल, जिस तरह से हम कह ले भोजपुरी को बदल रही है, ग्राफ भी अच्छी है, ट्रेंडिंग भी हमारे गाने कर रहे हैं। एक नए सिंगर हो आप, अपने आप को कैसे सोचते हो कि हाँ मुझे भोजपुरी में जाना, आपने तो कदम रख दी है, दो साल आपका कैरियर भी हो गया है, तो वेरिएशन क्या लाओगे? क्योंकि अमूमन जितने भी हमने सिंगर को देखा है वह उसी पैटर्न पर भी गा रहे हैं। महि-, महिला का जो वस्त्र परिधान होता है, द्विअर्थी शब्द होते हैं, भोजपुरी में सारे वही हैं, लेकिन आप वेरिएशन क्या देने वाले हो?
तो वही मतलब मैं अश्लील नहीं गाऊंगा, अश्लील नहीं गाऊंगा और क्वालिटी का वीडियो करूंगा और ये जो है मतलब मान लीजिए पब्लिक को अपने ओर आकर्षित करने का कोशिश ही मैं कर सकता हूँ और वो मैं हमेशा करता रहूँगा।
गाने लिखने के भी शौक़ हैं आपको?
लिखता भी हूँ।
तो किस तरह से जब गाने आप लिखते हैं तो किस तरह से उसको सामंजस्य बैठाते हैं ताकि शब्दों का जो एक संयोजन हो, चयन हो, ताकि जब आप गाने फाइनली मार्केट में लेकर आएँ तो ऑडियंस बहुत प्यार दे उसको।
जैसे मान लीजिए कि लोग को चाहिए मसाला, ज़रूरी नहीं है कि मतलब जो आप बोल रहे थे कि लेडीज़ के बस को वही लिखेंगे तो लोग नहीं सुनेंगे।
हम्म।
अब हो गए नहीं कंगाल हम तो माल के चक्कर में, साफ़ सुथरा गाना है।
जी जी।
मान लीजिए बिहार के लोग हैं, बिहार के लोग गर्लफ्रेंड कम और माल ज़्यादा बोलता है, तो लोग मान लीजिए ये चीज़ को भी कहाँ नहीं बजा है गाना, हर जगह बजा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसी तरीके के सॉन्ग करूँगा, इस तरीके का सैड सॉन्ग गाऊँगा, गज़ल गाऊँगा, मतलब इस तरीके का कॉमेडियन सॉन्ग करूँगा जो कि लोग सुन के अपने आप को बजने से या फिर मतलब अपने आप को हंसने से रोक नहीं पाए कि मतलब हाँ भाई ठीक किया है, अच्छा किया है, इसी तरीके का करूँगा। ये नहीं कि सौम्या पोखरेल आके pawan singh को ये बोल दी तो चलो भाई अब pawan singh सौम्या पोखरेल को रेल दो पकड़ के, ये थी कर दो, ऐसा नहीं।
जी जी। ट्रेंड सेट करनी है, आगे बढ़ना है, कुछ नया करना है, मुकाम पाना है।
जी। जी।
चलिए फाइनली इतना तो जान लिए, फ्यूचर प्लानिंग क्या क्या है, किस तरह से गाने लाएंगे, एल्बम की दुनिया में कैसे आगे बढ़ेंगे, क्योंकि बड़ी आपाधापी है यहाँ पे भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में, तो किस तरह से आप अपने आप को देख रहे हो खुद को प्रमोट करने के लिए?
सबसे पहला बात कि दुनिया जो आपाधापी कर रहा है सर वो करे, उसमें हमको हमको इंडस्ट्री जो इंडस्ट्री में आगे बढ़ना है वो गोलू राजा के तर्ज पे बढ़ना है।
बिल्कुल।
ना मुझे किसी से दुश्मनी है, ना मुझे किसी से दोस्ती।
ना केहू से बैर और ना केहू से दोस्ती सही है।
हाँ, बस बस सिंपली तौर पर आप भैया बोल रहे हैं तो हम भी भैया बोलेंगे, इज्जत देंगे, दे रहे हैं, दीजिए, बात ख़त्म है।
हम्म।
इतना नहीं करना है कि आप मान लीजिए वो ये चीज़ गा रहे हैं तो हम आपके देखे देखी हम भी गा दिए, तो फिर आप में और हम में अंतर क्या रह गया।
हम्म।
मान लीजिए जो अश्लील सिंगर हैं गा रहे हैं, आज एक गाना देख रहे हैं खूब बज रहा है, खेसारी जी कह रहे हैं कोको कोला बज रहा है, लेकिन उससे भी ज़्यादा गाना आजकल बज रहा है वो छील दा।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी।
आप एक बात बताइए, वो सिंगर अपना समाज में बैठ के अपना बहन के आगे गाना बजा के सुनेगा?
कभी नहीं।
हम वैसा गाना गाएंगे जो हम अपना परिवार के साथ सुन सकेंगे, वैसा गाना लिखेंगे, एक पति पत्नी का नोक झोंक लिखेंगे, एक मान लीजिए कि आज के जो ट्रेंड चल रहा है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला, उस चीज़ पे लिखेंगे, लेकिन साफ सुथरा मैटर लिखेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
कैसे आप हमको रोक दीजिएगा, कब तक रोक दीजिएगा?
सही है।
आपके अंदर टैलेंट है तो टैलेंट को कोई दबा सकता है, लेकिन ज़्यादा दिन नहीं दबा सकता।
आने वाला दिन में एक दिन वो निखर के ही सामने आएगा।
आएगा है।
मेरा सवाल आपसे रहेगा, 12 से 15 जो गाने आपने गाए हैं, कितना अनुभव किया है कि हाँ मुझे गायकी के क्षेत्र में अब बिल्कुल ही आगे बढ़नी चाहिए, सीखा है आपने चीज़ें, बदलाव किया है उन चीज़ों में, उन गानों में, कौन सा ऐसा गाना जो आपका रहा है 12 से 15 एल्बम में जो आपके लिए लगा कि हाँ ये मेरी ज़िंदगी मेरे दिल को टच कर रहा है और यहाँ से मुझे मोमेंटम मिल रहा है कि मैं आगे बढ़ूँगा?
नहीं, गाने तो सबको अच्छे ही हैं, ठीक है, मगर उसमें सपोर्ट नहीं मिला। खैर मैं तो पीछे वाला बात तो सोचना भी नहीं चाहता कि क्या हुआ कैसे हुआ। आज एक मैंने भी अश्लील सॉन्ग गाया था जिसको कि मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा समर भैया का कि भैया आप बहुत अच्छा किए कि मेरा गाना उतरवा दिए, जिससे कि आज मीडिया के सामने बैठ के हम ये बोल सकते हैं कि मैंने अश्लील नहीं गाया है।
हम्म।
उन्होंने एक गाना समर भैया का है, पहले मेरा था अब समर भैया का है कि इतना बढ़िया बढ़िया माल प्रभु जी कहाँ बनावे छा, तो उसको समर भैया उठा के गा दिए थे।
जी। हम्म।
लिखा हुआ मेरा ही है, लेकिन अभी शायद उसमें आलोक यादव जी का क्रेडिट दिया हुआ है।
जी।
उन्होंने जे के यादव फिल्म से रिलीज है, वो दोनों चैनल वाला आपस में मिल के अपना गुटर पुटर कर लिया, उसके बाद इधर मेरा गाना उतार दिया। बोल जब हम पूछने गए सर क्या हो गया, तो स्ट्राइक आ गया है। हम बोले सर आया है तो हमको मेल आता है, मेल हमको दिखाइए कि स्ट्राइक आया तो हम देखेंगे ना कि मेल आया है कि नहीं आया है।
हम्म।
तो बोले नहीं मेल नहीं आया है। हम बोले ऐसा कौन स्ट्राइक आ गया कि मेल भी नहीं आया। हम समझ गए कि बड़े लोग हैं, मैंने इधर उधर कर दिए होंगे। अब क्या हम, और उस समय उतना बैक सपोर्ट था भी नहीं कि हम उनसे लड़ सकें या कुछ बोल सकें, तो और ना ही उतना लोग मीडिया भी लोग मुझे जानते थे कि मैं जाऊँ इंटरव्यू लूँ। ये फेसबुक एक जरिया था, लाए के रोग आ लिए बात ख़त्म कर लिए, हो गया मैटर क्लोज।
चलिए पुरानी बातों को भूलने का वक्त आ गया है और यहाँ से कुछ नया स्टार्ट करने की ज़रूरत है और शायद ही आगे बढ़ने की। मेरा सवाल आपसे ये रहेगा, जिस तरह से हम देख रहे हैं भोजपुरी बदल रही है, नए सिंगर भी आ रहे हैं, वो भी गाने गा रहे हैं, लेकिन एक नए सिंगर को कितना आ, अपने आप को स्थापित करने की ज़रूरत है कि वह जिस कंटेंट बेस पे काम करें, भोजपुरी में आगे बढ़ने के लिए क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए? आपको क्या लगता है दो सालों में क्या-क्या अनुभव किया है कि हाँ मैं अगर आगे बढ़ूंगा या मुझे बढ़ना है तो मुझे इन चीज़ों पे फोकस ज़रूर करनी चाहिए?
हमने ये दो साल के अंतराल में एक ही चीज़ सीखा है, अच्छे गाने भी बजते हैं।
जी।
नैया डोले सैया डोले कहाँ खराब गाना है, सरिया करिया ले ले या नजरिया ना लगे, माल के चक्कर में, अच्छा एक बात बताइए, कहाँ सब तो साफ सुथरा गाना है।
नहीं। बिल्कुल।
तो जब वो गाना बज सकता है तो हम काहे नहीं बजेंगे, हम भी बजेंगे और साफ सुथरा गा के बजेंगे। रितेश पांडे भैया तो आए थे सैड सॉन्ग गा के मार्केट में, जाए चंदा ले आवा खबरिया, हाँ सैड सॉन्ग आएंगे।
जी। बिल्कुल।
आवाज़ में दम होनी चाहिए सर, आवाज़ में दम होगा तो पब्लिक खुद ब खुद, पब्लिक क्या है, पब्लिक को तो मज़ा आना चाहिए, चाहे आप कुछ भी गा दीजिए, बशर्ते पर्दा में हो, साफ सुथरा हो और थोड़ा मतलब जो जिसको मसाला बोलते हैं वो होनी चाहिए, बस।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। बहुत सारी बातें हो गई, थोड़े गाने पे मूव करते हैं और कोई प्यारा सा सॉन्ग आप हमें सुनाएं जो आपकी एल्बम की हो, आपको बहुत पसंद आया है और पब्लिक को भी पसंद आई है।
<clears throat> ये गाना है हम्म, आ खिड़की के कोना धाक सोना हमर रोवत हुई है, ज़्यादा नहीं सुना सकते हैं, अभी गाना रिलीज़ ही नहीं हुआ है, इतना ही ठीक है, इतना अभी।
अच्छा। गाना बहुत प्यारा है, बजेगा आपका। और
ये गाना है मतलब ये बबुआन म्यूजिक है, जो मेरा पर्सनल चैनल है, तो आप लोग
कब रिलीज होने वाला है सॉन्ग हमारे दर्शकों को बताएं।
ये गाना रिलीज हो जाएगा परसों ट्यूसडे को,
जी, कौन से चैनल पे,
बबुआन म्यूजिक,
समय क्या रहेगा?
सुबह में छः पंद्रह।
जी जी, हमें और बताएं अपकमिंग प्रोजेक्ट आपके कौन कौन से हैं जो बहुत जल्द आने वाले हैं, दर्शकों को झुमाने वाले हैं?
सावन का है, सब कोई सावन पर देखिए कोका कोला पका रहा है, हमने बिल्कुल डिफरेंट किया है, बिल्कुल डिफरेंट।
हम्म,
सब कोई कोका कोला पेप्सी पिलावे बाबा को, बाबा सब दिन भांग पीते थे और आज भी भांगे पिए हैं, तो भांग पर ही है और उम्मीद है कि प्यार मिलेगा इस बार।
बिल्कुल बिल्कुल। जाते जाते मैं चाहूँगा कि एक और सॉन्ग आप या तो पवन जी का सुना दें या फिर आपका जो अपना सॉन्ग है वो हमारे दर्शकों को सुनाएं।
हम्म, पवन भैया के एगो गाना है, आना कौनो हाट ना हा बजरिया से होला, आ उम- उमरिया के रोग ह आ नजरिया से होला, आ उमरिया के रोग ह आ नजरिया से होला।
जी, क्या बात है, क्या बात है। जाते जाते अपने दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे आप? अपकमिंग प्रोजेक्ट, आने वाले सारे गाने और साथ ही अपने फ्यूचर प्लानिंग क्या क्या है जिसको लेकर आप काफ़ी तैयारियां कर रहे हैं, बहुत जल्द मार्केट में आएगा, लोगों को झुमाएगा भी।
हम हम तो बस पब्लिक से यही कहेंगे कि जिस तरह से सभी भाई को आपने आशीर्वाद दिया है, प्यार दिया है, बस उसी तरह हमको भी दीजिए। और Manchaha bhojpurinews इनको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वायरल करवाइए और हमारे गाने को सुनिए।
मन चाह
सावन का भी बहुत अच्छा अच्छा प्रोजेक्ट आ रहा है। जय भोजपुरी।
जी धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। Prince pardeshi जी हैं, परदेसियों से अखियाँ ना मिलाना, ये नहीं वैसे नहीं है, ये बहुत प्यारे इंसान हैं, भोजपुरी के लिए गाने गाते हैं। दो तीन गानों की आवाज़ ने हमें बताया भैया इंडस्ट्रीज़ में लोग आएंगे, अच्छे गाने लेकर आएंगे, बजेगा, बस आपका प्यार चाहिए, बहुत सारा इन्हें प्यार दीजिए। और जितनी भी अपकमिंग प्रोजेक्ट रहेगी उन पे भी हम इनके एक एक करके जोड़ते रहेंगे, चीज़ें बताते रहेंगे, क्या नया लेकर आ रहे हैं वो भी बताएंगे। इनके गाने मुझे पसंद आ रहे हैं भैया, आपको भी पसंद आ जा- आना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में इनके गानों की लिंक है, जाना, सुनना, प्यार देना, कमेंट करना, अच्छी कमेंट कर देना। ऐसे लोग बहुत हिम्मत हौसला लेके आते हैं इंडस्ट्रीज़ में और सपोर्ट की ज़रूरत होती है, तो बहुत सारा प्यार दीजिए। और एक एक करके हम इनके आने वाले सारे प्रोजेक्ट को लेकर आपसे हम जोड़ते रहेंगे और बताते रहेंगे भोजपुरी में क्या नया है। तो अपना ख्याल रखें, मुस्कुराते रहें, हमारे साथ लगातार बने रहें। नमस्कार।